आज मैंने अपनी दुकान से एक के बाद एक लगातार दो बड़ी बड़ी कढ़ाइयाँ बेच दी। एंड कितने पैसों में बेची वो आपको आगे बताऊँगा। तो आज सुबह सुबह मेरी घर की ड्यूटी, मेरा मतलब अपने पशुओं के लिए चारा कूटने के बाद रेडी होकर अपनी दुकान के लिए निकलता हूँ। और दुकान पर पहुँचते ही ये कस्टमर मुझसे दो कढ़ाइयों का वज़न कराते हैं। एंड मेरे बार बार ग्यारह सौ रुपए कहने के बाद भी ये मुझे दोनों कढ़ाइयों के बदले में एक हज़ार रूपए पकड़ा देते हैं। जिसके बाद दुकान पर ये दादाजी आते हैं। एंड ये भी मुझसे इन दोनों कढ़ाइयों का वज़न कराते हैं। और इन दोनों कढ़ाइयों में से एक कढ़ाई सिलेक्ट करने के बाद ये मुझे आठ सौ रुपए दे देते हैं, जिसके थोड़ी देर बाद दुकान पर ये तीन अंकल जी आते हैं, जो पहले तो इन छोटी मोटी कढ़ाइयों पर हाथ डालते हैं, लेकिन यहाँ से कुछ समझ ना आने पर ये इस बड़ी कढ़ाई पर हाथ मारते, मेरा मतलब हाथ डालते हैं, एंड बड़ी ही मुश्किल से इसके बदले में मुझे पच्चीस सौ रुपए देते हैं, और इनके थोड़ी दूर जाते ही दुकान पर दूसरे कस्टमर आ जाते हैं, जिन्हें भी बड़ी साइज़ की कढ़ाई खरीदनी थी। तो मैं इन्हें इस कढ़ाई का वज़न दिखाता हूँ और इनसे ये डील मैं दो हज़ार रूपए में डन कर देता हूँ।